मज़ेदार और चटपटा केले का फ्राई बनाने के लिए दो कच्छे केले लेकर उसे अच्छे से धो कर उसका पील कर ले और उसे इस तरह राउंड शेप में काट ले एक छोटी चमच लाल मिर्च पौडर, आधा चमच हल्दी, आधा चमच रोश्टेट जीरा पौडर, आधा चमच जीरा, स्वादनुसार नमक, आधा चमच चाट मसाला, एक बड़ी चमच बेशन और केले को तलने के लिए 1 टेबल स्पून ओइल अब गैस पर पैन रखेंगे, पैन अच्छा गरम होने पर इसमें तेल डालेंगे तेल हमारा गरम हो गया है, अब हम इसमें जीरा डालेंगे जीरा को थोड़ा भून लेंगे जीरा थोड़ा कलर चेंज होने के बाद इसमें कटे हुए केले को डाल देगे और इसे अच्छे से mix करनें अब हम इसे बिना ढखे दो मिनट के लिए medium flame में प्राई करेंगे देखिए हमारा केले का color थोड़ा change हो रहा है अगर आप इसे पहले ढख कर पकाएंगे तो ये केला बहुत ही जल्दी पक जाता है अंदर से soft हो जाएगा और जल्दी से तूटने लग जाएगा इसलिए आप इसे बिना ढखे ही पकाएंगे और इसे पकाते समय बीच बीच में चलाते रहें देखिए हमारा केला फ्राई हो गया है अब हम इसमें हल्दी जीरा पाउडर चाट मसाला और बेशन डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम बेशन का कच्चा समल जाने तक इसे अच्छे से भून लेंगे देखिए हमारा बेशन भी अच्छे से भून गया है अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक और लाल मिच पॉडर डाल कर इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे ती देर मिनट तक थोड़ा और फ्राई कर लेंगे देखे हमारा चटपटा केले का फ्राई बन गया है अब हम इसे एक सर्विंग बाल में ले लेंगे टेश्टी और मज़ेदार केले का फ्राई आप इसे दाल जावल के साथ सारू करें इसे खाने के बाद घर के सभी लोग आपकी तारीफ करना ना भूलेंगे